आम आदमी पार्टी के प्रदेश प्रवक्तार रविंद्र आनंद ने देहरादोन में निकाय चुनाव में हो रही देरी को लेकर सरकार पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि हार के डर से सरकार निकाय चुनाव, लोकसभा चुनाव के बात कराने की सोच रही है। इसके साथ ही रविंद्र आनन ने मेर सुनिल यूनियर गामा से अपनी संपत्ती का ब्योरा सारवजनिक करने के लिए कहा है। उन्होंने सवाल करते हुए कहा कि एक चाउमीन बेचने वाला करोरपती कैसे बन गया। इसके जानकारे उन्हें प्रदेश की जनता को देनी चाहिए। प्रदेश का ब्योरा को दिया। हमारी ये मांग है, आम आदमी पार्टी ये मांग करती है कि सुनिल उन्याल गामा मेर साथ देहरदुन के अपनी वापने परिवार की संपत्ती को साजनिक करते हुए जनता के समक्षक हैं कि आज उनके पास और उनके परिवार के पास कितने करोड की संपत्ती है फिर इसका अंदाजा जरूर लगाया जाएगा कि जब वो चुनाम में गए थे तब संपत्ती कितनी थी। झाल